आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो के हमारे दो टॉपिक है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे आपके कि क्या आपको फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की मार्कशीट मिलती है या फिर नहीं, क्योंकि आप जानते हैं कि बाकी जो कॉलेजेस होते हैं उनमें आपको हर ईयर की हर सेमेस्टर की आपको अलग मार्कशीट जो है वो दी जाती है। लेकिन आपने IGNOU की जितनी भी ऑनलाइन में कहीं पर भी अगर आपने उनकी फ़ोटो देखी हो तो ज़्यादातर वो सिर्फ फाइनल मार्कशीट की ही आपको फ़ोटो मिलती है, या फिर कोई भी अगर आपने इस तरीके का कुछ भी किसी की भी अपनी मार्कशीट देखी है किसी स्टूडेंट की तो फाइनल मार्कशीट की ही होती है। तो क्या आपको फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की मार्कशीट मिलती है या फिर नहीं? और दूसरा टॉपिक उसके ऊपर बात करेंगे कि फाइनल मार्कशीट अगर आपकी आपके एड्रेस पर ना आए तो आप क्या कर सकते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका जो एड्रेस है वो जो बाई पोस्ट होता है उसको नहीं मिल पाता, जो भी आपका पोस्ट ऑफिस वाला एरिया होगा उसके अंदर, और आपकी जो मार्कशीट है वो आप तक नहीं पहुंच पाती। तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए या आप क्या कर सकते हैं, तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो आपका जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की जो मार्कशीट होती है वो IGNOU वैसे नहीं देता। आपके लिए फर्स्ट ईयर की मार्कशीट और सेकंड ईयर की मार्कशीट जो होती है वो IGNOU में नहीं दी जाती। IGNOU क्या करता है, अगर आपका बी ए है, बी कॉम है, बी एस सी है, वो क्या करेगा, सीधा फाइनल ईयर में जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके साथ आपके जितने भी कोर्स थे ग्रेड कार्ड के अंदर, फर्स्ट ईयर के हो, सेकंड ईयर के हो, थर्ड ईयर के हो, सबकी एक साथ फाइनल मार्कशीट जो होती है वो बनाकर आपको दे देगा। अगर आप इस समय स्क्रीन पर देखें तो ये भी तीनों ईयर की, यानी कि first year, second year, third year के तीनों ईयर की एक साथ बनाई हुई मार्कशीट है। ठीक उसी तरीके से बाकी कोर्सेज भी IGNOU के अंदर जो होते हैं फाइनल मार्कशीट में सभी सब्जेक्ट को एक साथ लिख कर दे दिया जाता है। तो IGNOU की तरफ से जो होता है वो आपको आपकी फर्स्ट ईयर की मार्कशीट और सेकंड ईयर की जो मार्कशीट होती है वो नहीं दी जाती। लेकिन अगर आप चाहें, अगर आप रिक्वेस्ट करें IGNOU से कि मुझे इस किस काम के लिए या यहाँ पर इस जगह पे ज़रूरत है, यहाँ पर मांगा गया है कि फर्स्ट ईयर के मार्कशीट मुझे मिले, तो वो आप रिक्वेस्ट के ज़रिए मंगवा सकते हैं। लेकिन IGNOU से अगर हम देखें तो IGNOU सिर्फ आपको फाइनल ईयर की मार्कशीट ही आपको प्रोवाइड करवाता है। उसके बाद अगर हम फाइनल मार्कशीट के बारे में बात करें तो जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है, आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट हो जाता है, तो उसके वन मंथ के अंदर आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट और आपकी जो फाइनल मार्कशीट है वो आपको अवेलेबल करवा दी जाती है। आपके होम एड्रेस जो भी आपने अपने एडमिशन के टाइम पर लिखा था वहाँ पर आपकी पहुँचा दी जाती है। इसलिए ज़रूरी है कि आपका जो एड्रेस है वो बिल्कुल सही होना चाहिए। आप एड्रेस लिखने में, आपका फ़ोन नंबर लिखने में, जो भी आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है उनको लिखने में कोई गलती ना करें, क्योंकि आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स लिखने में गलती करेंगे तो उससे जो आपका इस तरीके की कोई भी चीज़ अगर IGNOU आप तक पहुंचाना चाहता है, चाहे आपका स्टडी मटेरियल हो, चाहे फिर आपकी मार्कशीट हो या फिर उसके बाद डिग्री हो, तो उसमें दिक्कत का आपको सामना करना पड़ता है। क्या होता है कि अगर आपका एड्रेस सही नहीं है या फिर आपका जो पोस्ट ऑफिस वाला है वो आपके एड्रेस को नहीं ढूंढ पाता है, तो वो सिंपली क्या करेगा, वो आपकी जो मार्कशीट होती है उसको रिटर्न कर देता है। अब रिटर्न कहाँ करता है वो, क्योंकि ये जो मार्कशीट होती है आपकी FINAL MARKSHEET और प्रोविजनल सर्टिफिकेट, वो IGNOU के आपके सीधा मैदानगढ़ी से इशू की जाती है, तो वहीं पर ही आपको ये जो मार्कशीट है वो सेंड कर दी जाती है। तो इसको आप देख सकते हैं, ये मार्कशीट इसमें आई थी, जिसमें अगर हम देखें तो ये जो आपकी मार्कशीट है वो रजिस्ट्रार एस ई डी डिवीजन की तरफ से बाय पोस्ट के जरिए आपके लिए भेजी गई है और मेन इसमें IGNOU मैदानगढ़ी की तरफ से भेजी गई है। तो अगर ये रिटर्न हो जाती है, यानी कि अगर आपका बाय पोस्ट, आपका जो पोस्ट ऑफिस है वो इसको नहीं ढूंढ पाता आपके एड्रेस को, तो वो वापस मैदानगढ़ी में आपके ये भिजवा देता है। अगर आप आपका एक महीना हो गया है, चालीस दिन हो गए हैं, पैंतालीस दिन हो गए हैं, आपका अगर ये नहीं हो मिल रही है आपको मार्कशीट, तो आप एक बार अगर IGNOU के मैदानगढ़ी में जा सकते हैं, IGNOU के मेन हेडक्वार्टर में जा सकते हैं, तो वहां पर जाइए और वहां पर जाकर कांटेक्ट कीजिए। अगर आप वहां पर नहीं जा सकते, मान लीजिए कि आप दिल्ली से काफ़ी दूर है, आप कोलकाता में रहते हैं, मुंबई में रहते हैं, तो आप इस तरीके से दिल्ली के अंदर मैदानगढ़ी में जाकर नहीं आ सकते, तो आप अपने रीजनल सेंटर जाइए और रीजनल सेंटर में जाइए। अगर रीजनल सेंटर में उस समय डिग्री होगी, मार्कशीट होगी, तो आपको वहीं पर ही मिल जाएगी, वरना आपका जो रीजनल सेंटर है वो एक बार फिर से आपकी डिग्री जो है, आपकी जो मार्कशीट है उसको मंगवा देगा और आपकी जो रीजनल सेंटर है वो अपने रीजनल सेंटर के अंदर रख देगा, फिर जो मैदानगढ़ी से आएगी, और उसके बाद फिर आपको वो टाइम दे देगा कि आप दो वीक में आ जाना, एक वीक में आ जाना, और आपकी आपकी जो मार्कशीट है वो रीजनल सेंटर अपने पास रख लेगा और फिर वहां पर से आप इसको ले पाएंगे। तो ये तरीका है। अगर आपकी मार्कशीट आपके घर पे नहीं आती तो आप या तो IGNOU के मैदानगढ़ी जाकर उसको लेकर आए, या फिर अगर वहां नहीं जा सकते, आप दिल्ली से काफ़ी दूर हैं, तो अपने रीजनल सेंटर जाइए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए, वो आपकी जो मार्कशीट है वो दोबारा मंगवा लेंगे और अपने पास रख लेंगे, और फिर जो भी टाइमिंग आपको बताए वो दो वीक के बाद आना, तीन वीक के बाद आना, तब आप अपनी जो मार्कशीट है वो लेकर आ सकते हैं। तो ये आपकी तरफ से क्वेरीज पूछी गई थी जो कि आपकी मार्कशीट से रिलेटेड थी। इसके अलावा भी अगर आपको थर्टी सेवन्थ CONVOCATION के ऊपर कुछ सवाल पूछने हैं, डिग्री के ऊपर, मार्कशीट के ऊपर, प्रोविजनल सर्टिफिकेट के ऊपर, तो आप पूछ सकते हैं। आप कमेंट सेक्शन जो है उसमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम chauhan videos Y T है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर से आप उस पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर भी सवाल पूछ सकते हैं, या फिर आप सिंपली कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको वहीं जवाब दे दूंगा। या इस तरीके से अगर काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिनका एक तरीके का सवाल आ रहा है, तो वीडियो बनाकर भी मैं आपको उनके जो जवाब है वो दे दूंगा। कल मैंने प्रोविजनल सर्टिफिकेट के ऊपर आपको जानकारी दी थी कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो होता है उसकी क्या यूजफुल होती है, क्या इंपॉर्टेंस होती है और किस तरीके से जब तक डिग्री नहीं मिली आपको तब तक आपका सारा काम जो है वो प्रोविजनल सर्टिफिकेट के जरिए चलता है। तो आप उसको भी एक बार जरूर देखें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए।